सर नमस्कार नमस्कर सर सर क्या नाम है आपका? सर मेरा नाम विर्जेश चावहान है सर कहां से आए आप? जी मैं उत्तर परदेश दिवरिय डिस्टिक से आया हूँ संत्रामपाल जी माराज से कब जुड़े? जी मैं 24-6-2010 को जुड़ा है सर संत्रामपाल जी माराज से नाम दिख्षा लेने से पहले आप क्या वक्ति साथना करते थे? सर मैं संत्रामपाल जी माराज से नाम दिख्षा लेने से पहले मैं सभी देवधित देवताओं की वक्ति करता था सर आपने बताया कि आप देवी देवताओं की बक्ती कर रहे थे तो संत्रामपाल जी मारे से नाम दिख से क्यों लिया आपने सर ऐसा है कि मैं 2009 में पासपोर्ड वन वाया था तो उसमें मेरे को जाना था सोधी उसमें जो है कि मेटकल रिपोर्ड मेरा HIV का आया सर चाहिए कि बिमारी हो सकती है तो उन देवी देवताओं की बक्ती करके भी कुछ फायदा नहीं है इसलिए मैं संत्रामपाल जी माराज जी की सरन में आया और उनसे नाम उपदेश लिया सर क्या बिमारी होगी थी आपको सजी साथी अरब जाने के लिए जब मैंने अपना पासफोर्ट एक किया एपलाई किया वहाँ ट्रेडवेल करके एक आपी से बामबे में तो वहां से जब इंटर्वीम हो गेरा सब मेरा पास हुआ था जब मेटकर रिपोर्ट आया तो आपीस में मैं गया तो वहां एक सकीना करके मैडम है तो उसको मैं पूछा तो बोले चावान साब आपका तो बहुत पोजेटी रिपोर्ट आ गया है कि आपको तो एड्स है मैं वहाँ एक्दम तक रहा गया, मैं बोला मैंडम क्या बोल रही है, ऐसा आप मजाक कर रही है क्या मेरे से तो बोले नहीं हकीकत है कि आपको AIDS हो गया है और आपको भेज नहीं सकते जबकि यो कमपनी इतने तक तैयार थी कि मैं बोला भई मेरे पास payment नहीं है मैं payment नहीं कर सकता वहाँ जाने के लिए तो बोले कोई बात नहीं आप चलो वहाँ आपके payment से पैट कर लेगे लेकिन जब रिपोर्ट आया HIV का तो मैं तो एक दम ठक बक रहा गया मेरा आगे पीछे कुछ दिखता ही नहीं था मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ मैं तो पुरा सकीना मैडम है आप इसमें काम करती थी ओले चवान जी ऐसा टीटिंग करके नहीं जाना आप कि आपका पैसा डूब जाएगा वहाँ आप जाओ मत वहाँ मैं तो ठीक है मैडम फिर मैं वहाँ से जब नासीक आया दो चार जगा और रिपोर्ट करवाया तो सब जगा वही द बताया ये बात कि वही मनोज मेरे को तो ऐसा बीमारी हो गया है तो वो बोले हरसने लगा बोले यार भगत जी बाई साब आपको इतना खतरनाक बीमारी हो गया है मैं बोला हाँ मेरे पास ये सब रिपोर्ट है तो बोले कोई बात नहीं आप चलो बरवाला अश्रम में वहा से आप अगर नाम दिछा लेके वक्ती करें तो आपका कल्यान हो सकता है फिर मैं बोला यार ऐसे कोई दवा इसका है ही नहीं पूरे बिश्व में कोई दवा नहीं है मैं तो अभी एकदम तूट गया मेरे बच्चे छोटे-छोटे है अभी उनका क्या होगा जबकि घरवाले बोल रहे थे मेरी आदर से दारू पीना खाना ऐसा तो क्या बोल रहे थे कि वही यह अगर मर गया तो इसके बच्चों से भीक मंगवाएंगे कटोरा दे कर अब बच्चों का भी तकलीफ इदर है इसका कोई इलाज नहीं तो मनोज बोले कि वही चलो मैं बोला नहीं मैं नह सर जैसा कि आपने बताई कि आपको HIV AIDS था, सर इस बीमार के बारे में जो आप बता रहे हैं, सर इसकी जाच आपने कहां करवाई? अब बताई करवाई फिर मैं सिविल में जाके चेक किया, उहाँ पर अपनी दवाई सिविल का एटेटमेंट है, इस पर अपना दवाई स्टार्ट किये थे और अभी मैं जब से संत्राम पाली महराज जी से नाम अबदेश लिया हूँ, तो साधना करते करते अभी मेरा जो HIV AIDS ह बिल्कुल तरह से ठीक हो चुका है, मुझे कोई तकलीफ नहीं है सर क्या आया रिपोर्ट में, सर रिपोर्ट दिखाना? यह मेरा HIV टेस्ट है, HIV 1 और HIV 2 दोनों निगेट भी बता रहा है सर कौन से डॉक्टर ने आपको बताया कि आपको HIV AIDS पॉजिटिव है? कहा के सिविल हॉस्पिटल में आपने दिखाया? सर अकसर जब लोगों को बिमारिय होती है तो मेडिकल में जाते हैं और डॉक्टर के उपर निर्भर हो जाते हैं और अपना इस्ताई इलाज करवाते हैं लेकिन जब आपका डॉक्टर से इलाज नहीं हुआ तो आप संत्रामपाल जी महराज की संड में जाते हैं तो सर ये समझाने की कोशिज कीजिए कि संत्रामपाल जी महाराज के संद में जाने के बाद कैसे आपको लाब हो गया, कैसे आपको आराम हो गया? वहाँ जब आसरम में पहुचा तो गुरुजी यों से दर्शन में गया तो मैं उनको बताया गुरुजी से, संत्रामपाल जी महाराज से बोला कि मेरे को ऐसा ऐसा बीमारी है, अब तो मुझे कुछ है अच्छा है नहीं लगता में क्या करूँ, तो संत्रामपाल जी ने कहा कि वही परमात्मा दया करेंगे, जब सब रास्ते बंद हो जाते तो परमात्मा दया ही करते हैं और यह परमात्मा का दरवार है, तुम भक्ति करो, तुमारा रोक कट ही जाएगा, तो संत्रामपाल जी महाराज जी ने बात जब बताई थी, तो मेरे को थोड़ा तरसल्ली है और मैं आज सुखी हूँ सर देखिए आज का जो वर्तमान जमाना है वो इन बातों पर इतनी आसानी से विश्वास नहीं कर पाएगा आपकी बातों पर लोग कैसे विश्वास करें आपने रिपोर्ट दिखाई आपने डॉक्टरों के नाम बताए मेडिकल के नाम बताए ब जब आखरी पोजीशन पर आता है तो डाक्टर भी बोलते है कि अब तो बगवान का ही वरोसा है कि बगवान की सरन में जाओ और बक्ती करो शायद बगवान आपको कुछ कर सकता है तो करेगा क्योंकि डाक्टर भी जब जबाब देते है तो बगवान के तरफ ही भेजते है सर क्या आपको लगता है कि कहीं न कहीं किसी और संसे भी आप नाम निक्सा लेते तो वहाँ पर भी आपकी बिमारी ठीक हो सकती थी नहीं क्योंकि उनके पास कोई परमान ही नहीं है और जो साधना बताते हैं गलत है और यह जो हमारे गुरुजी संतरामपाल जी महाराज बताते हैं हर एक सब्द का प्रूप करके बताते हैं इसलिए संतरामपाल जी महाराज जो साधना बताते हैं 101% साधना बताते हैं बाकि कि किसी के पास कोई प्रूप नहीं है इसलिए उनके पास जाने से भी कोई लाब नहीं होता है। तो सर आपसे ये भी जाना चाहेंगे कि संतरामपाल जी माराच से नाम दिख से लेने के बाद आपको और क्या-क्या अन्बव हुए हैं। नहीं लगता था, इतना दर्द होता था। वहाँ जब मैंने प्रात्ना की संतरामपाल जी माराच जी सर्शन कर रहे थे। वहाँ जब मैं प्रात्ना लगाया मने मन्द। मैं बोला परमात्मा अगर आपकी सरन में आके भी इतना दुख ही रहे तो फिर कोई फायदा नहीं है। फिर इतना सब्द बोला और मैं गया बात्रूम तो इतना वड़ा खड़ा जिसको मुद खड़ा बोलते। अपने आप कट करके गिरा उदर और मैं उठाया हाथ में देखा फिर रख दिया वहीं पर वो लाब होगा मेरे को। बाकी जो अपने काम धंदे उसमें भी बहुत प्रापिट होती है। और मैं इतना नास्तिक था कि मेरा दारूर्स राव यानि किसी परकार का ऐसा कोई नसा नहीं है कि जो मैं ना कर रहा हूँ। और हर काम करता था मैं इतना नास्तिक बेक्टी था घर से लेके और बाहर तक किसी को भी पूछेंगे जो अपने रिलेटिव हो बोलते थे यह नहीं सुधरेगा लेकिन संतरामपाल जी महराज जी के सरन में जाने से ही मैं जब से नाम उबदेश लिया है मुझे किसी भी चीज की आदी नहीं है सर आज आप कौन-कौन सा नसा करते हैं? किस-किस चीज के आदी हैं आप? अभी तो मुझे कोई नसा नहीं है, अभी तो सिर्फ एक ही नसा है कि संतराम पाली का बताया हुआ जो सादना है वो ही नसा है, बाकी कुछ नसा नहीं है आज के पर ही. सर देखिए जैसा कि आपने बताये कि आपको HIV AIDS था और आपका वो ठीक हो गया, तो हमें भी विश्वास करना थोड़ा मुस्किल हो रहा है जब आपकी रिपोर्स देखते हैं और जब पाते हैं कि वास्ता में ही आपको रहात मिली है और HIV जो पॉजिटिव था वो नेगटिव रिपोर्ट आई है, तो हम भी हैरा ने इस बात को ले करके, तो सर उन लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे, जो आज के दिन लाखो रुपे मेडिकल में खर्च कर रहे हैं, डॉक्टरों के पास, आप उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे? सर उनको मैं यही काना चाहूँगा, यह तो आद्देश तो परमात्मा ही देखे, हम तो एक रिक्वेस्ट ही करेंगे, कि जैसे मैं दुखी था और संतरामपाल्जी महराजी के सरन में आने से मेरा सब अच्छा हो गया, आप भी आओ और भक्ती मार्ग में जूड़ो संतराम ना रहें, कि जो आपको HIV जैसी बहनक बीमारी थी, वो ठीक हो गई, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि इस प्रकार की जो बीमारिया होती है, इसका सही से प्रोपर इलाज नहीं है, बहुत सारे लोग जानगवा देते हैं इस बीमारी के कारण, आपका जो पूरा पता है, वो लोगों को बताएं, ताकि वो आपसे कन्फर्म कर सकें, कि वास्तम में ही आपको जो बीमारी थी, वो ठीक हो गई, सर मेरा एड्रेस है, श्योग निवास उत्तम नगर, सिड को, मेरा मोबाइल नमबर है, 9850690053, यह मेरा मोबाइल नमबर है, और कोई भी कभी भी मुझे फो संतरामपाल जी माराज से नाम दिख से लेने के बाद यह लाब हुए है, आज की जिन यदि कोई यह लाब संतरामपाल जी माराज से लेना चाहें, तो वो कैसे ले सकता है, क्योंकि संतरामपाल जी माराज तो जेल में है, तो उन लोगों को नाम कैसे मिलेगा, जैसे आपको सर संतरामपाली महराज जी का बिविन चैनलों पे सरसंग आता है उस पर आप कुछ फोन नंबर रहते हैं उसको देखके उस पर कंटेक करके और वहां से पता कर सकते हैं हर जिले में हर जगा पे नामदान अस्थल उपलब्द है और लोग बता देंगे वहां से आप नामदान कर सकते हैं सर नामदिक्सा लेने के लिए कितने पैसे देने होंगे सर आ तो एक रुपया भी नहीं देना होता है सब वहां की विवस्ता फिरी आप कोश्ट है वहां कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है बहुत बहुत धन्यवाद आपका सरसा है